इंडियन प्रेमियर लीग सीजन 11 के ओपनिंग मैच में ही डिफेंडिंग चैंपियन्स मुंबई इंडियन्स की हवा निकालने वाले बल्लेबास केदार जाधव ने पैर की मानस्पेशियों में खिचाव की वज़े से सरजरी करा ली है और वो जल्द ही मैदान पर वापसी करने के लिए तयार है आपको बता दे केदार जाधव आईपियल सीजन 11 के ओपनिंग मैच के दोरान ही चोटिल हो गए थे जिसके बाद जाधव ने पूरा टुर्नामेंट मिस कर दिया गौरतलब है जाधव ने अपनी सरजरी कराने के बाद खुद इस बात की जानकारी देते हुए अपने ट्वीटर हैंडल पर ट्वीट की जाधव ने अपने ट्वीट में लिखा अपनी सरजरी के बारे में फैंस को जानकारी देने के लिए मैं काफी बेताब था इन दिनों मैंने महसूस किया कि आप सब ही मेरी असली ताकत है मैदान पर दोबारा वापसी करने के लिए अब मुझे कड़ी मेहनत करनी होगी बता दे कि IPL 11 में मुंबई इंडियन्स के खिलाफ पहले ही मुकाबले में जादव ने धमाकेदार पारी खेल कर अपनी टीम चन्ने सुपर किंग्स को जीत दिलाई थी इसी मैच में एक शॉट खेलते वक्त उनके पैर में काफी इंजरी हो गई थी इसके बाद भी जादव ने मैदान नहीं छोड़ा और अपनी टीम को जीत के मुकाम तक पहुचा कर ही दम लिया